दोस्तों नमस्कार, फिर से एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों राशन कार्ड धारकों के लिए बहुत बुरी खबर आई है। आप भी राशन कार्ड धारक हैं और सरकार द्वारा चलाई जा रही राशन कार्ड योजनाओं का लाभ उठा रहे हैं तो यह खबर आपके लिए बहुत बुरी होने वाली है। केंद्र सरकार द्वारा मिली जानकारी के अनुसार भारत में लाखों कार्ड धारकों के राशन कार्ड रद्द कर दिए गए हैं। अब लाखों लोगों को मुफ़्त राशन की सुविधा नहीं मिल पाएगी, जिससे वे राशन मिल पाएगा, जिससे वे मुफ़्त राशन का लाभ नहीं उठा पाएँगे। ही में केंद्र सरकार ने एक निर्देश जारी किया कि भारत में कम से कम 10 लाख लोग फर्जी तरीके से मुफ़्त राशन की सुविधा का लाभ उठा रहे हैं और उन्होंने यह भी सुनिश्चित किया कि ऐसे लोग जिन्होंने फर्जी तरीके से इस मुफ़्त राशन का लाभ उठाया है, उनका राशन कार्ड राशन कार्ड रद्द कर दिया जाएगा। सरकार ने फर्जी राशन कार्ड धारकों के लिए तैयार कर ली है। जल्द ही उन सभी लोगों का कार्ड कैंसिल कर दिया जाएगा। एक सर्वे के अनुसार यह पाया गया है कि भारत में लगभग 80 करोड़ लोग राशन कार्ड योजना का लाभ उठा रहे हैं। इनमें से जिनके कार्ड फर्जी पाए गए हैं, सरकार को उन लोगों को मुआवजा भी देना होगा। जो लोग राशन कार्ड के लिए अपात्र हैं और फिर भी राशन कार्ड बनवा चुके हैं, उन लोगों को मुफ़्त में गेहूँ, चावल और चने नहीं दिए जाएँगे। सरकार ने बताया है कि सभी अपात्र लोगों की पूरी सूची डीलर को भेजी जाएगी। इसके बाद डीलर इन लोगों को राशन नहीं देंगे और डीलर वैसे कार्ड धारकों के नाम अंकित कर उनकी रिपोर्ट जिला मुख्यालय भेजेंगे, जिसके बाद उनके कार्ड रद्द कर दिए जाएँगे। एनएफएसए से मिली जानकारी के अनुसार उन कार्ड धारकों के नाम सूची से हटा दिए जाएँगे जो आयकर देते हैं या जिनके पास दस बीघे से अधिक ज़मीन है, ऐसे लोगों को मुफ़्त राशन नहीं मिलेगा। कुछ लोग ऐसे हैं जो मुफ़्त का राशन लेकर धंधा करते हैं। ऐसे लोगों की लोगों की पहचान भी कर ली गई है। इस लोगों को कार्ड भी रद्द किया जाएँगे। ऐसे ही रिलेटिव खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन घंटी को ऑल कर ले। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे।